हेलो दोस्तों मेरा नाम है उगश्म माइंटेनर लाइपनम कोच मिडब्रेन आक्टिवेटर नया साल आपको मुबारक हापी न्यू येर इस नया साल के अंदर एक नई एनरजी लेके मैं फिर से आया हूँ और आपको इंविटेशन लाया हूँ क्या है मैं आपको मिलना चाहत हूँ क्यों करना है क्यों आना है प्रोग्राम में आपको बता दो यह आपके लिए यस आपके लिए हैं अगर आप जॉब कर रहे हैं आप जो भी कुछ कर रहे हैं उसके साथ आप थोड़ा सा समय क्या कह रहा हूँ मैं थोड़ा सा समय निकालिए बच्चों को जो है इंडि अंदर ये talent बढ़ा हुआ है, क्यों करना है, क्योंकि अगर हमने बच्चों को develop किया, तो ये जो आने वाला इंडिया है, वो super powerful हो जाएगा, तो इसके लिए हमें बनाना है, बच्चों को powerful बनाना है, Midbrain Activision, तरड़ एकसी, Activision जैसे Science को सिखाना है, क्यों इसको में सिखाना चाहता हूँ, क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आप जैसे अच्छे लोगों की ज़रूत है, यस अच्छे लोगी इसे आगे लेके जाने वाले है, आपके गाउ में कोई नहीं सिखा रहा है, आपके तालुका में कोई नहीं सिखा रहा है, आपके district में भी कोई नहीं सिखा रहा है, इसलिए आपको बनना है, यस आपको ट्रोनर बनना है, आपने अगर ये वीडियो आप देख रहे हो न, मैं चाहते हूँ, पूरा देखो, लाइफ चेंजिंग होने वाला है क्योंकि क्योंकि एक नए साल में एक नए करियर, यस ऐसा करियर क्या कहूं मैं 6 साल पहले जब मैंने किया था तो मैंने नहीं सोचा था कि इतना बड़ा जो है, यस इतना बड़ा जो revolution हम create करेंगे इतने सारे बच्चो को हम train करेंगे lockdown भी लग गया लेकिन मैं बारा जो प्रोग्राम बन नहीं रहा है, उचल दी रहा चल दी रहा, मैंने lockdown में हजारों बच्चो को train किया है, घर बेटे उनको सिखाया है foreign country से भी बच्चे जूड गए है, तो आप को भी ये चीज़ करनी है, मैं कहा कहा चाओ, किन-किन बच्चो को सिखाओ ऐसे भी बच्चे है, जो online में करना चाते है, वो live station करना चाते है, लेकिन कोई trainer नहीं ये कोई दूर से आना चाता है ये आप सिखो, यस आप आपके city के अंदर, आपके गाव के अंदर आपको सीखना यी है क्यों सीखना है क्योंकि इससे लोगों की जिंदगी तो बदलती है, लेकिन आपकी कुद की जिंदगी बदलती है आप जब meditation करते हो, आप जो योगा करते हो, तो आपका mental जो peace से आपको मिलता है, आपको कुशी मिलती है, और बच्चों को जब सिखाते हो तो उने के life में जो भी change आता है जो माबाप है, वो आपको blessings देते हैं, तो ये सिखाना ज़रूरी है with brain activation, meditation करने के बाद बच्चों जब आखे बन करके read करता है तो सबसे important है बच्चों की imagination power develop होती है और यी imagination power अगर बढ़ गए, तो सुनिये ल्हान से imagination power बढ़ गए, तो उसकी decision ability बढ़ती है Albert Einstein ने कहा, तो आपके पास knowledge कम है तो चलेगा, लेकिन कलपना शक्ती ज़ादा चाहिए, क्योंज़ा चाहिए है, क्योंकि एक scientist तभी बन सकता है, जब उसके पास creative हो, उसके पास अलग thinking है, उसके पास imagination है, एक aeroplane बना imagination power से ही बना, एक अच्छी movie बनती है, वो creativity से और imagination से ही बनती है अगर आपको memory भी बढ़ानी है क्या मैं कहा रहा हो, memory को भी develop करना है, तो वो चीज़े याद रहीती है, कौन सी movie, series, books याद नहीं रहते हैं, क्योंकि वो imagination है, वो picture के पॉँम में, आखे बन करके बच्चा रीड करता है, रैटिंग करता है, तो उसकी imagination power बटी है, साथी साथ बच्चे का mind control है क्यों control है, क्योंकि यह alpha state of mind है, मन जीरो अवस्ता में है, जीरो thoughts में है, और वहाँ पे बच्चे visualize कर रहे है, तो क्या है, उसका mind उसके control में, जो भी आदत है, TV, mobile जो भी बच्चे गुजर रहे हैं, उससे बाहर निकलेंगे, कितना बड़ा कितना बड़ा revolution है, कितना बड़ा यह change है, हर बच्चे को जरुवत है, लेकिन problem क्या है, कोई school नहीं पढ़ा रही है, कोई tuition class में पढ़ा रहा है, कोई नहीं सिखा रहा है, तो opportunity भी है, yes opportunity, कोई नहीं तो हम है, yes, आपको मैं सिखाना चाहता हूँ, आपकी life बदल देना चाहता हूँ, तो program मैं announce कर रहा हूँ, date को January में, 23 and 24 Jan, मेरा पड़े 24 को है, और आपको मैं invite करना चाहता हूँ, हमारी जो train to trainer program है, तो आपको इसी कि अपकी गाउ, आपकी शहर, आपकी जो भी जगा है, वहाँ पी आप सिखाओगे, मैं आपको 100% help रहूँगा, मैं उगफादा करता विश्वास रखी, 100% मैं आपको दूँगा, क्या कहूँ मैं, ये नहीं कहूँगा, मैं पैसों की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बच्चे जिन्दगी बदल देंगे, आप एक मेहने के अंदर, मैंने खुद ने एक मेहने के अंदर डाइ लाग से ज्यादा पैसे कमाये थे, जब 2014 में मैंने जब इसको पहले मन से शुरू किया था, तो ये आप भी कर सकते हैं, अभी तो मैं इसको ऑनलाइन भी लेके गया हूँ, ऑनलाइन का experience मेरा हो गया है, बच्चा घर पे हैं, मैं यहाँ पे हूँ, आप कौन से भी city से हो, लेकिन बच्चे activation हो रहा है, कोई class की ज़ूरत नहीं है, तो ये आप इसको ऑनलाइन भी ले जा सकते हैं, passive income generate कर सकते हैं, बड़ा passive income, yes, रोज admissions है, रोज बच्चों के call से parents के call है, क्यूँ है, क्यूँ है, कोई नहीं सिका रहा है, yes, महारास्ट्रा में, पूरी इंडिया में, मेरे परे इन activation, online, कोई नहीं सिका रहा है, तो आपको करना है, आप जैसे लोगों की ज़रू होते हैं, आप जैसे ट्रेनर की ज़रू होते हैं, date देखिए, क्या कहरा हूँ मैं, date देखिए, time देखिए, venue देखिए, और अभी क्या भी call की, जैसे क्योंकि लिमेटेट सीट से में, काफी कम लोग लेना चाहता हूँ, क्योंकि मैं 100% देना है, ये 20 बैच, 20 पीपल्स की एक बैच होने वाली है, 100% हम देने वाले हैं, सबी जो ट्रेनिंग मटरेल हैं, आपको मिलने वाला है, तो अभी के अभी बहुत आफोर्टेबल हैं, मुझे पता है कोरोना के बद पैसे आपके पस कम है, आफोर्टेबल रखा हुआ है, तो जरूर कॉल कीजे अभी के अभी, जानते नहीं मिल ब्रेन के बारे में आप नए हो, तो ये वीडियो पूरा भी किये हैं, इसले 6 साथे बच्चों को और पैरेंट्स को मन के शक्तियों के बारे में, Mind Power के बारे में ट्रेनिंग्स दिता हूँ, Amazing Program हम कंड़क करते हैं, बच्चों के रिलेटेट बच्चों के प्रोब्लेम सौल करते हैं, इसी के एक प्रोग्राम के मैं आज बात कर रहा हूँ जिसका नाम है Midbrain, Third Activation यह जो हमारा amazing प्रोग्राम है जहां पे बच्चे की Third Eye, अज्या चक्र, बोधी, नेत्र, Divine Eye, Penal, Glad हम activate करते हैं और यह activation जो हता है इसे बच्चे बन आखों से दिखने लगता है close eyes से आखे बन करके बच्चे देखते हैं कैसे मुमकिन है, कैसे यह possible है मन के अंदर यह शक्ती पड़ी होई है देकिन हम अंजान है हमारा जो right brain है इसके अंदर एक power है imagination, कलपना zero वस्ता में जब हम कोई चीज को imagine करते है देखते हैं तो हमें बंद आखो से दिखाए देता है इसी power का use करके हम brain को develop कर सकते है subconscious mind की power को शमताव को बढ़ा सकते है इसके कुछ फाइदे है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह चीजे जो है कोई दवाई, कोई medicine से नहीं possible है इसके लिए आपको exercise करने पड़ेगे जैसे तराटक हो सकता है, meditation हो सकता है yoga, acupressure point, brain gym, exercise, music therapy यह से काफी सारे exercise से मन के power को, right brain को develop किया जा सकता है तो पाँच फाइदे में बता रहा हूँ ध्यान से सुनिया पहला है, आपके बच्चे आखे बन करके lifelong देखेंगे यस, यानि उनको एक आख मिलेगी, देखो आख की value कितनी है, यह जो आख है, third eye, जो waterproof है sand proof है, dust proof है proof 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 है, और मैं बोलू यह आख जिन्दगी भर रहने वाली है, कितना जबरदच चीज है, second जो benefit है वो है, बच्चे का memory and concentration, बहुत बढ़ता है scanner machine बन जाते है आपके बच्चे, आखे बंद है, किताब को पढ़ रहे है, और आखे बंद करके जब पढ़ रहे है किताब को side में रखे scan कर लिया, photographic memory जिसे में कहूँ, एक बार पढ़ा scan हो गया, yes imagination, right brain हमें imagine किया आखे बंद करके भी चीज़ों को देख सकते हैं और बहुत जल्दी एक बार चीज़ों को देखा और फिर स्टोर हो जाएगा data तो जो मैं कई बार कहा करता था ने कि एक आखरता इतनी ज़्यादा होने जिसमें यह होता है, ऐसा होता है तो खर इसके उपर तो अभी बहुत शोध चल रहा है पूरी दुनिया में और भारत में यह science अभी 2013 में बाद 2013 में करीब यह introduce हुआ इस तरह का प्रियों की बाद में तो इतनी practice हो जाती है कि एक page ऐसे सामने रखा और वो पुरा scan हो जाता है जैसे मशीन में भी जो scan होता है ऐसे ही scan हो जाता है brain में बाकि हम बहुत पहले ऐसी सुनते थे कि शिव जी को तीसरी आंख थी हरा अग में के तीसरी आख है आज यह चक्र में तीसरी आंख होती है ऐसा सब सुनते रहते थे तो मुझे लगता है इन चीजों को और बढ़ाये जाए तो बहुत दूर तक हम लोग जा सकते हैं थर्ड जो फाइदा में बता रहा हूँ सबसे इंपोर्ट है और सबसे पाउर्फुल है और इसी के लिए करना है थर्ड अक्टिवेशन वो क्या है बच्चे के सेंस इंद्रिया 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 इंद्रिय है । शापि होता है उसको कान नहीं होते है या फिर जो कुता होता है दॉण होता है किस में werd तो ये सेंस हम भी आपको डेवलोप में एकंपैंट एसे का है तो소 कहूँगा ये करना जविआ है से शुलिब करके पूरि की पूरि किताब को पड़ा जा सकता है देखिए क्या आपका बच्चा 6 मिनिट में 200 पन्नों की एक पूरी किताब पढ़ सकता है क्या आपका बच्चा मक्षी बनकर किसी के शरीर के अंदर खुश सकता है क्या आपका बच्चा स्क्यानिंग मशीन की तरह किसी भी किताब को अपने दिमाग में एक बार पढ़कर सेव कर सकता है अगर आपका जवाब ना है तो आप गलत है आपका बच्चा सूपर कंफ्यूटर से भी तेज हो सकता है क्या लग रहा है आपको ये बच्चे किताब के साथ खेल रहे हैं उससे पंखा जल रहे हैं हवा कर रहे हैं नहीं जनाब ये किताब पढ़ रहे हैं और ये लीजे पांच मिनट में पन्नों को लहरा का बंद आखों से इन्होंने किताब पढ़ दिली इसके लिए भी आप सो सकते हैं कि आपके बच्चे के अंदर है कैसा टालेंट एक ऐसे स्कील जो आप दुनिया को दिखा सकते हैं जितने भी मिड्ब्रेन एक्टिवेशन के प्रोग्राम में ने कंड़क किया है जितने भी स्टूडेंट को सिखाया है उनिके अच्शुमेंट्स हुए है काफी जगावे जैसे वो स्कूल में चाते है टुशंस में कोई महमान आते है न्यूस्पेपर में बच्चे गए है टीवी प्रोग्राम में गए है क्योंकि दुनिया धूंड रहे है ऐसे टालेंट को ऐसे बच्चे को धूंड रही है कि उनके अलग स्कील है अलग वो कर सकते है तो आपका बच्चे बैटमिंटन करता है आखे बन करके करेगा लोग दूनने के लिए आएंगे कहा है आपका बच्चा अगर आपके बच्चे के अंदर टालेंट बंदाकों से तो उसको क्यारम सिखा ये उसको बैटमिंटन स्केटिंग सिखा ये क्यों कि वो अलग कर रहा है अलग एक skill जब आती है तो इससे confidence बढ़ जाता है बच्चे का confidence बढ़ाने के लिए करना ज़रूरी है और सबसे important भाइदा मैं बता रहा हूँ पांच हुआ इसको आपको ध्यार में रखना है यह जो program है यह ध्यान का है यह meditation का है meditation से बच्चे के हर एक विकार निकल जाते हैं विकार ही है जो बच्चे के problems होते हैं जैसे गुसा या anger जिसे मैं कहूँ जैसे mobile है वो एक addiction है यह विकार है या फिर ना सुनना यह भी एक addiction है तो यह जो विकार है उसको हम खतम करेंगे meditation से positive programming करेंगे NLP इसमें मैं सिका आता हूँ और meditation करके तो हम बड़े कुछ अजयों कर सकते हैं जैसे हमारे संत महापरुशे उन्होंने काफी सारे अपने कारियों को बढ़ा दिया है तो यह meditation बच्चों के level पे अलग ही experience होता है जो लोग meditation जानते हैं इस इसको जानते ही होंगे थड़ाई chakra हमारे body में होता ह सविन चक्रा इसके अंदर जो चक्रा है अज्या चक्रे वो डेवलप होता है उसके जो power से तीन memory concentration and intuition power यह डेवलप होती है तो बच्चे बच्चपन से ही ध्यान करेंगे सकारत्म रहेंगे सकारत्मक परसिति और सकारत्मक result उनको मिलेंगे कभी नकारत्मक चीज़ों को नही पढ़ा रहा है कोई class कोई tuition इसको नहीं पढ़ा रहा है तो बच्चे की development लिए बच्चे की भविश्य के लिए बच्चे को successful बनाने के लिए बच्चे को genius बनाने के लिए ठराथ activation करना जरुरी है क्यों मैं इतना force कर रहा हूं बता रहा हूं क्योंकि जिनोंने यानवो लिय वो क्या कहते हैं जरूर सुनिये आटा सब्सक्राइबाइबित जर अगया है। सब्सक्राइब करें नमस्ते मेरा नाम विद्या है मैं योगे सर के पास मेरे बेटी को मिड़ीन एक्टिवेशन का कोर्स लगाया हुआ है मिड़ीन एक्टिवेशन में हमें विजुलाइजेशन कैसे करना है हमारी ब्रेन की शक्तिया कैसे बढ़ानी है और हमारे अंदर क्या क्या शक्तिया है इसका ऐसा सर ने हमें इस क्लास के जरिये से हमें कराया है और बच्चों के अंदर भी बहुत अभी क्लास लगाने के पहले और क्लास लगाने के बाद में जो डिफ्रेंस रहे बहुत अच्य सी दिखाई दे रहा है बच्चे के अंदर की जो मतलाब अबी बचे टीवी देखते हैं, मोबाईल देखते हैं, आय सब दंध हो गया है, बच्चों में भी बहुत अच्छा करने से बहुत अच्छा लगता है और सभी पैरेंट्स की यह शिकायत रहती के बच्चों के फीचर के बारे में बहुत ज्यादा सेंसिटी हो जाते हैं तो मैं सभी पैरेंट्स को यह कहना चाहूंगी कि अभी आप मेड ब्रेन अक्टिवेशन का कोर्स योगे सर के पास आणि त्या क्लास मिशे मीर मला काई आणुबहु सांगाशे वाड़ता तुमाला मी फर्स्ट टाइम जवा सरांच यह आईकला तेनी तेन्चा वीडियो दाकोला आणि मी मुलानना गिवन गेले होते मी जया वेल बगितला त्या ठीका नी माझा मुलानना ही दोनी मुलानना थर्ड आए उपन जाले ले तुम्हें यह अचर विश्वास करू शक्नार नहीं पन मला आनुबहु आले ले कि माझा मुल्गा त्यानी डोला पट्टी बांताई तो थर्ड आए उपन होते तेचा आणि तो बूक्स वगरे वास्तो प्रमाने आंखी तेन्चे विचारत कू पट्टी बूली दिवाजना मदे मला बरस्ता आनुगा वालेलै माझी मुल्गी कदी सकाईलोकर उठत नहीं पराओ आज तिर माझी तीला करते गंताई तेच मत्काय गंता हुब्दल आBUप तेच मॉड़ा वठतो अजिकसल तो बंदला are सरंकड क्लास लावला होता अनि मंझे एक दोन मैने तच माला खूब रिजल्स आले मंझे मिडोले बंद करू नायक कार्ड सोड़कु शकते मझे स्वाबाव मादे पन कूब परिवर्तन जाले पहले मंझे थोड़ा भांड़त होतो मंझे मी अनमा जब होतो युड़ा आमचे दो गांचे पटतना होता पहले पर नात जवापसुन आमी योगिश्त अन्ड शरंकड क्लास लावले तेवापसुन आमचे दो गांचे खूब जमतों आमचे खूब गट्टी जमली है आमी आई चा पन खूब आयग तो आमः पन आमाला कूब प्रेम गरती जेवा पसुन योगेश रंकडे मिड़ ब्रेन एक्टिवेशन चालू केला, तेवा पसुन माझे माझे खूब काई बदल जानो ले, माझे बहवता ही जानो ले तशे बदल, माला कॉन्फिडेंस ही वाडला, पर तो माझे जी स्कूल माझे स्कोरिंग उदी ती सुद्धा माला घरी सुद्धा माझे आई बदलांचा से मनने जेवा पसुन तू योगेश रंकड यह क्लास ला जायला लागली तेवा पसुन तुझा असे स्वभाव सुद्धा लेग जाला, तुझा अनि कान असे भान्न हाईचे, ते सुद्धा कमी जाले, सर्वांचा आयकेल लागली मुझे प्रत्यक गोष्टे ला चेंज जाले, मुझे लाइफ अपली चेंज जाले असे वाटता, पन जोडे योगेश रंक धन्ने वादते वोड तेवोड कमी जास वाटता, अनि हेजे मीड़ प्रेन एक्टिवेशन आये, त्या मुझे आपला थर्डा असे ओपन जाले, मुझे आमचा थर्डा ओपन जाले, त्या मुझे जोडे अपले स्कोरिंग करते थी, त्योडी अपन करू शोपतो, जितके अपले अपले कोश्चन आंसर पाई जासता, त्योडे अपले मीट, समझे आपन, मुझे अपले सोवज जोड़े कॉंपेटिशन लाओली, त्योडे मुझे आपले मागे पड़नी या मुझे, असर मला तरी वाट या क्लास मदू, तरी माजी यहँड़ी रिक्वेस्ट है कि तुम्ही सुद्धा योगे सरंगड़ या मुझे तुम्ची लाइफ सुद्धा बदले, त्योड़े अपन देली मेडिटेशन करता है, आ क्या है उनमें ऐसा जो मुझे में नहीं, छाकले अपने भीतर खुद से आपूछ ले, कैसी चाहिए जिन्दगी खुल आखो से देख ले मुठियों को भीच के, सांसों को खीच के, सब से तक राने को, शिखर पर जाने को, मैं तयार हूँ